कि अज़िए देखना करते हैं कि अज़िए पाड़ी ट्राइब स्टी फोरूम जमुएंड कश्मीर की तरफ से आप सब बीडिया साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप अपना कीमती व्क निकाल के हमारे पास आए मेरे साथ बैटे हुए है मैं फुद हूँ एड़ोकिट एसान मिर्जा पाड़ी ट्राइब स्टी फोरूम का एजिक्यूटिव मिर्जा साथ जो सब मीडिया करमी है आपको यहाँ जो बुलाने का जो मकस्द है वो ये है कि जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि पहाड़ी कबीले की एक 40 साल की एक मांग थी कि उनको शेडूल ट्राइब का जो है उदर्जा दिया जाए और बड़ी सरकारें आती रही वादा करती रही लेकिन किसी ने भी पहाड़ी कबीले के लो सरकार है इनकी कोशों और कावशों से जो है पहाड़ी कबीले को जो है वो शेडूल ट्राइब का दर्जा मिला रही आज इलेक्शन आ चुके हैं और पहाड़ी कबीला भी जो है वो मैं ये कहूँगा कि पूरे जम्मू कश्मीर में जो है उनका एक बहुत बड़ा वोट ब कबीले का और काफी दिनों से जो है हम जगा जगा पे लोगों से जो है मुलाकाते हुई उनसे डेलिबरेशन्स हुई और फाइनली उन्होंने कहा कि हमने जो वादा किया था अलजजा उल एहसान मतलब के एहसान का बदला जो है वो एहसान से चुकाया जाएगा बारते जंत आज पहाड़ी ट्राइबस्टी फोरम की तरव से हम लाखों पहाड़ी कभीले के लोगों से ये रिक्वेस्ट करने आए हैं कि आप अपना कीमती वोट इस एसेंबली सेशन में बीजेपी के कैंडिडेट्स को पूरे जम्हु कश्मीर में जहाँ जहाँ पे चाहे वो बीजेपी का कैंडिडेट गुजर है चाहे वो बीजेपी का कैंडिडेट पहाड़ी है उसमें हमें कोई हमारा कोई डिफरेंस नहीं है हम यह कहते हैं कि हमने मोदी जी को इंपावर करना है हमने मानी अमिच्छा जी को इंपावर करना है बाजपा को इंपावर करना है और पूरे पहाड़ी कभीले जो के जाना जाता है कि उनके ओपर जो इतनी बड़ी जो उनको सुगात दी गई है और वो सुगात इलेक्शन स कि उनकी जो जो कॉंसी चंसीज है पहाड़ी कभीला मेजोर्टी में जो अपना वोट है वो बाजपा को कास्ट करे अपना जो वोट है वो सही तरिके से इस्तमाल करे तांकि जो दिल्ली में बैठी हुई सरकार है उनको ये लगे कि ये जो कौम पहाड़ी कौम है ये ऐसान फर बाजपा जब अपना केंडैट उतारेगी कहीं तो पाड़ी कविला उसके साथ खड़ा रहेगा क्योंकि उसके बाजपा ने अपना क्नडैट नहीं उतारा था तो आज वर्क्वड़ गया है हर तरफ बाझपा का organic है हर कॉंसूचोंचींस में आप यह काँगा कि हमारा लोटर में हमारा सारा को दो है मैक्सिमम वोट जो है वह भापा को मिली इन तस अटासव साथ ने कहा कि पहड़ी ट्राइब स्टी फोरूम थी उन्होंने सेंटर में मोधी जी अमिशा जी और सेंटर की सरकार को यहां तक पहुचाया कि उन्होंने पहाड़ी कभीले को श्रूल टेफ सेडिस दिया और आपने देखा होगा कि अभी जो पीछे नीट का अग्जाम हुआ है उसमें पहाड़ी कभीले के 106 बच्चे में आ को है असंबली एक्षिंस जमू किश्मीर में असंबली एक्षिंस हो रहे हैं 18 को पहला फेस है 25 को है इसको फरस्ट को है हमारा जो आज करने का एक ही में मकसद है कि पहाड़ी कभीले के लोगों को याद लाए जाए जाए कि तीस पैंटीस साल से जो हमारी एक मुमेंट चलि करेंगे उसके बाद माननी आमी शाजी ने रजोरी में लाखों के जलसों में जलसे में कहा था कि हम अपना वादा पूरा करेंगे लेकिन साथ साथ में जो आलड़ी जमुक्षियों में एस्टी हैं चाहे वो गुजर बकरवाल हैं गड़ी सिती शीना उनके हाग के साथ भी किसी को नहीं दिया जाएगा और यह बहुत बड़ी बात है उन पार्टियों ने जिन्होंने इसी पर हिस्यासत की एक तरफ पहाड़ी कुबिले को उनका हख नहीं दिया दूसी तरफ हमारे दूसरे साथियों को दे के वह 30 साल यहीं पार्टिस करते रहे हम भारतियंता पार ज़वान आज 18 साल का होकर पहली बार बोट डालने जा रहा है और वो बज़र्ग जो वह 90 साल का है जा 80 साल का है हम यक तरफा होकर पहाड़ी कबिला भाजबा की स्पोर्ट करें बीजेपी के कमल के फूल का बटन दुबाएं क्यूंकि वोट से ही सरकारे बनती हैं और फिर सरकारे कोमों के लिए फैसला करती हैं आने वाला वग्ड जमौ किश्मिर के लिए और खासकर रज्योरी कौश के लिए एक मैं कहुंगा कि मील का पत्र साथ होने वाला है कि हम किस तरफ वोड करते हैं किस की सरकार बनेगी अगर भाजपा की सरकार बनती है तो उसमें रजोरी कुछ का बहुत बड़ा रोल होने जा रहा है पहाड़ी कभीले का बहुत बड़ा रोल होने जा रहा है इसके बाद हमें हैं लेकिन वो तभी हल होंगे जब यहां डवल इंजिनर की सरकार चलेगी सेंटर में बाजपा की सरकार अल्रेडी से है और हम चाहते हैं कि जम्हुक्षमें में सरकार बनें और इसके लिए हम तमाम लोगों को और खासकर जोरी पुंच में लेकिन पहाड़ी कुमिले के लोगों को बिल्किसूस आपके मादिम से ये अपील करते हैं कि जो हमने वादा किया है कि एसान का बदला एसान से चिकाएंगे जिस सरकार ने हमारा साथ दिया हम उसकी सरकार जम्मो कुमिर में बनाएंगे इसी नारे के साथ एक पर फिर अपील करते हुए कि बाड़ी के बिलेंगे लोग 18 तरीकों 25 तरीकों पहली तरीकों खुल कर बाहर निकलेंगे और भाजपा के हख में पॉलिंग करेंगे ताकि ज्यादा ज्यादा सी जीत कर भाजपा जमुक्ष में सिरकार बनाए और आगे आने वाला जो हमारा पभीश्य है वो और खुबसूरत हूँ